की ओर से उनके प्रवक्ता मेरे साथ आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता एमएलए राजेश गुप्ता है, विवेक श्रीवास्तव है नेता लेफ्ट के, डॉक्टर अनुराग भदौरिया है मेरे साथ प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के, मलूक नागर है फॉर्मर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, महासचिव आरएलडी के। आपका भी अभिनंदन है इस चर्चा के अंदर। इस चर्चा की शुरुआत कर लेता हूं मैं आपसे डॉक्टर अनुराग भदौरिया, और 50 सेकंड में मैं आपसे जानना चाहता हूं कि इस पूरे घटनाक्रम के अंदर संसद में पानी जो लीक करा उसमें आपको लगता है कि अगर हल्की लीकेज कहीं हुई तो संसद ही बदल लेनी चाहिए, पुरानी संसद में वापस चलना चाहिए?
देखिए, जिस तरह का भ्रष्टाचार साफ देखने को मिल रहा है ना, संसद बने कितने दिन हुए अभी? अभी संसद बने कितने सालों नहीं हुए और आप वहाँ पे पानी टपकने लगा। इसके मतलब क्या है? इसके मतलब कि लीकेज हर जगह दिखाई पड़ रही है। ये एक एक सीधा सीधा आपको संदेश जा रहा है कि लीकेज जो दिखाई पड़ रही है, जैसे पर्चा लीक हुआ, यही इसका एग्जाम्पल, पर्चा लीक हुआ, उधर देखो वहाँ पानी लीक हो रहा है, कहीं देखो तो आदमी की जिंदगी पूरी तरह से अस्त व्यस्त, मत एक तरह से कहते हो लीक ही हुई जा रही, क्योंकि आप तो उसका ध्यान देते नहीं है।
जी।
इसलिए मैंने कहा ना, बारिश का बहाना है ये पोल खुलेगी, छत भी टपकाना है अब पोल खुलेगी।
योगी जी कह रहे हैं कि सपा छठ हो जाएगा इस बारी मामला।
भ्रष्टाचार का, अब सुन लो, भ्रष्टाचार भी आने वाला है ना, वो भ्रष्टाचार तुमने जो भ्रष्टाचार किए, पैसा बर्बाद किए।
जी जी। जी।
तो ये जो आपने देश के अंदर में पैसा बर्बाद किया, जो भ्रष्टाचार किया, इसकी पोल खुल रही है। बारिश है सबसे बड़ी, देखो बहाना कि बारिश ने आपकी पोल खोल दी है।
ओल्ड ओल्ड राजेंद्र नगर में जो तीन छात्रों की जान गई उसमें पोल किसकी खुली अनुराग भाई?
देखिए देखिए देखिए, ये मैं आपको देखिए जिम्मेदारी से कहता हूं, जो भी इसमें जिम्मेदार है, चाहे दिल्ली गवर्नमेंट हो, चाहे जो दिल्ली गवर्नमेंट में अभी चलाने वाले लोग हों, उनके ऊपर देखो कार्रवाई तो बनती है, जिसकी भी गलती है, क्योंकि ये बच्चों की जिंदगी से खिलवाड़ नहीं होना चाहिए।
ये बड़ा आपने महत्वपूर्ण। शहज़ाद पूनावाला वो कह रहे हैं कि ये भ्रष्टाचार की पूरी पोल खुल रही है।
देखिए, एक्चुअली ये मामला लीक का नहीं है, ये मामला है सिलेक्टिव स्पीक का, मतलब कब बोलना है सिलेक्टिवली। आज देखिए वो पानी से टपक रहा था, छत से पानी टपक रहा था, उसका कारण भी आ गया। सचिवालय ने बताया कि इको फ्रेंडली बनाया है, ग्लास का था, एडहेसिव हट गया तो उसमें से पानी टपक रहा था, उसको ठीक कर दिया गया। हालांकि 2010 में और उससे पहले ओल्ड पार्लियामेंट में कितने लीकेजेस होते थे और कैसे पानी निकाला जाता था ये उनको भी पता है, इनके ही सांसद मांगते थे नहीं पार्लियामेंट बने। पर आज वो विषय नहीं, विषय ये है कि मैं तो कहता हूं कि आज ये लीक हुआ, उस पर कार्रवाई हो गई और वो बंद हो गया। पर मुझे बताइए जो सिस्टमिक लीक है, मतलब हर बार लीक होता है, और आज तो 10 लोग दिल्ली में मारे गए हैं क्योंकि डीसिल्टिंग नहीं की गई। आज एक माँ और बेटा मारे गए, इस पर कोई स्पीक नहीं कर पा रहा है। आज 290 लोग केरल में मारे गए, और क्यों मारे गए अमीश जी, बहुत महत्वपूर्ण विषय है। इसलिए नहीं मारे, इसलिए मारे गए क्योंकि वहां की सरकार ने एक जाति, एक समुदाय के लिए वहां पर अवैध निर्माण होने दिया और वहां पर 200 से अधिक इलीगल रिजॉर्ट बने क्योंकि वोट बैंक पॉलिटिक्स करनी थी, कोई कार्रवाई नहीं की गई। और वहां पर जिस प्रकार से लैंडस्लाइड हुआ और 2-4 बार वार्निंग आने के बाद, और अमित शाह जी ने बताया किस प्रकार से दस दिन से वार्निंग दी जा रही थी। 290 लोग मारे दो सौ नब्बे लोग मारे गए हैं, पर उस पर एक स्पीक नहीं करना है।
पर जी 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 जी।
आखिरी बात आखिरी बात आखिरी बात, देखिए, एक और चीज़ है, देखिए, आज डिम्पल जी ने बोला, आपने बताया एक विषय के बारे में।
कि सारे रोमियो स्क्वाड के ठंडे बस्ते में चले गए हैं।
हाँ सारे रोमियो स्कॉट ठंडे बस्ते में चले गए और आपने भी सब स्टार्टिंग में कहा कि ये नाम क्यों बताने पड़े? नाम इसलिए बताना पड़ता है, पता है क्यों? ये ये पता है कौन है? ये है मोईद खान। मोईद खान ने एक 12 साल की ओबीसी बच्ची का बलात्कार किया, वीडियो बनाया। ये अयोध्या में समाजवादी पार्टी का अध्यक्ष है। इस पर एक ट्वीट डिम्पल जी का, एक ट्वीट अखिलेश जी का, या एक गाना इनका अगर दिखा दे, अगर ये एक गाना दिखा दे तो मैं अपना नाम बदल दूँ।
मैं बोलूँ? मैं बोलूँ? देखिए
मैं इसलिए बोलता हूँ, मैं देखिए अवधेश जी को पूछा गया, जो जो अपने आप को राजा अयोध्या मानते हैं, उनसे पूछा गया फैजाबाद के सांसद से कि कौन है, आपका करीबी है, तो उन्होंने बोला मुझे तो ये घटना ही नहीं पता।
पर उनका करीबी है उनके उनका करीबी
हाँ जवाब दे दो जवाब दे दो
उन्होंने बोला मुझे
है ये जो व्यक्ति
जवाब दे दूँ
घर, तो मैं आज
पकड़ा।
जवाब दे दूँ जवाब
मैं मेरा एक सवाल है, अनुराग
जी जी।
हाँ सवाल
जी से एक सवाल है,
आप सवाल
हाँ
अनुराग जी से डायरेक्ट
डायरेक्ट पूछ सकते हैं आप।
हाँ हाँ पूछ लिया पूछ
सवाल है।
जी जी पूछिए।
लिया पूछ लिया हाँ हाँ हम्म हम्म
अनुराग जी, अखिलेश जी का 290 लोग केरल में मारे गए, उन पर कोई ट्वीट है? दिल्ली में 10 लोग मारे गए, उन पर कोई ट्वीट है? और ये मोईद खान पर कोई ट्वीट है तो जरा बता
हाँ
ओके।
दीजिए।
हाँ मैं बोल लूँ। देखिए कमाल की बात भारतीय जनता पार्टी की सत्ता किसकी है उत्तर प्रदेश के अंदर में? सत्ता में ज़िम्मेदारी सत्ता में किसकी होती है? सरकार की होती है, उसमें विपक्ष की ज़िम्मेदारी है। आपने विपक्ष की ज़िम्मेदारी तय कर रहे हैं। आप बताइए आपने क्या किया? अरे सत्ता पक्ष की ज़िम्मेदारी है कि आपकी कानून व्यवस्था फेल हो गई है, लड़के हुड़दंग मचा रहे हैं रोड पे, हुड़दंगी हो गए हैं वो, और आप उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे हो।
जी।
आप नाम पढ़ रहे हो, पूरा नाम पढ़िए, दसों के दसों के नाम पढ़िए, हुड़दंगियों को बंद कीजिए।
ये किसका नेता है? सपा का नेता है।
दूसरी बात, आप, आ, आ, आपने अगर एक कार्रवाई ठोक के कर दी होती बीएचयू की घटना के समय, ठोक के कार्रवाई की होती, आपने ठोक के कार्रवाई यानी जो, जो, जो वहां पे टहनी मिश्रा पे कर दी होती लखीमपुर में, तो शायद हुड़दंगियों को आपका नाम नहीं पढ़ना पड़ता।
एक वाक्य, केवल एक वाक्य।
आपको हुड़दंगियों जो हम कहते हैं बहन बेटी, बहन और भाई के साथ जो अन्याय हुआ शायद आज नहीं देखने को मिलता।
अब मेरा एक वाक्य,
आप, आप अपराधियों पे, हुड़दंगियों पे कार्रवाई नहीं करते हो, आप उसको, उसको बचाते हो,
अनुराग जी एक वाक्य, चलिए
जी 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 जी।
ये दिक्कत है।
चलिए रिस्पॉन्स एक वाक्य।
ओके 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 चालीस सेकंड चालीस सेकंड शहजाद।
इन्होंने जिस गर्मजोशी से बात रखी है, कार्रवाई तो एक व्यक्ति पे हुई थी, पता है किस पे? कन्विक्शन हुई थी गायत्री प्रजापति पर, साइकिल पर लेकर घूम रहे थे अखिलेश जी। सुन लीजिए, अब सुन लो, सुन लो, सुन लो।
इसका भी जवाब, जवाब दूंगा।
गायत्री प्रजापति के लिए कैंपेनिंग की जब वो कन्विक्ट हो गए पॉक्सो में। आज मैं कह रहा हूं कि सारे ऐसे रोमियो आपने अपनी पार्टी में भर रखे। मैं कह रहा हूं इतने घंटे हो गए, अरेस्ट हो गया, ये यूपी पुलिस ने अरेस्ट कर दिया है। इसके ऊपर निष्कासन लेटर दिखा दो अनुराग जी, ये मोईद खान का निष्कासन लेटर मुझे दिखा दो।
आप बोलने दो मुझे,
ठीक है ठीक है देखिए
है निष्कासन लेटर?
जवाब दे, एक सेकंड, एक सेकंड।
देखिए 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 ओके मेरे को भी विवेक को लेना है क्योंकि केरल के विषय में भी बात हुई है ओके।
मोईद खान का निष्कासन लेटर,
नहीं नहीं, इन्होंने, इन्होंने बोला कि इन्होंने बात की,
निष्कासन लेटर।
निष्कासन लेटर इशू हुआ था क्या?
अरे भाई हम लोग ऐसे लोगों का, ऐसे लोग हमारी पार्टी में, बीजेपी वाली पार्टी नहीं है कि हम बचाते घूमते हैं।
गलती हो जाती है, बॉयज will be boys.
पर सपा का नेता सपा का नेता नहीं था वो।
रोड पे महिलाओं को घसीटा गया और बचाते घूमते रहे। हम समाजवादी लोग ऐसे लोगों को अपनी पार्टी में भी नहीं रखते, ऐसे लोगों के हमारे यहां कोई जगह नहीं है।
सपा का नेता नहीं था वो। नहीं आप कह रहे हैं समाजवादी पार्टी का नेता नहीं था। अनुराग भाई अनुराग भाई अनुराग जी अनुराग जी Anurag ji this is my straight question.
सीधी सी बात, कोई जगह नहीं है।
आप ऑफिशियली कह रहे हैं वो सपा का नेता नहीं था।
हम कह रहे हैं, हम कह रहे हैं हमारे यहां ऐसे लोगों की कोई जगह नहीं है। गलती से
पर नेता
तो लेटर
होगी तो भी नहीं रहेगी, लेकिन सवाल ये नहीं है, सवाल, अरे बात तो पूरे होने दीजिए।
था कि नहीं था? वो अवधेश पार्टी के साथ काम। करता था कि नहीं करता था?
सवाल है कि सरकार अपनी ज़िम्मेदारी से क्यों भागती है
होने दीजिए।
एक सेकंड एक सेकंड,
कि इसका पार्टी का उसका, अरे किसी पार्टी का भी हो, किसी पार्टी का भी
तो सरकार ने तो पकड़ा, सरकार ने तो पकड़ा।
किसी पार्टी का हो,
सर, किसी पार्टी का भी हो, किसी पार्टी का भी हो, मेरी पार्टी का भी
आपकी पार्टी का है अभी, किसी पार्टी नहीं है, पार्टी आपकी है।
आपकी पार्टी आप निकल।
हो कि किसी पार्टी का हो, अगर गलत करेगा सर तो उसको सजा दिलाने की ज़िम्मेदारी
एक वाक्य, एक वाक्य, एक वाक्य, एक
ओके ओके,
सरकार की होती है, सरकार
एक एक वाक्य, एक
अयोध्या में
ज़िम्मेदारी से नहीं
वाक्य से ज्यादा नहीं, एक
जी
भाग सकती।
वाक्य से ज्यादा नहीं बोलूंगा।
जी जी,
हाँ हाँ बोलिए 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 बोलिए।
और क्योंकि आज अनुराग जी भी एक बहुत ही गंभीरता से बोल रहे हैं, अनुराग जी किसी पार्टी का हो, पर ये सौभाग्य से आपके, ये आपकी पार्टी का है, मुझे उनका रिमूवल लेटर दिखा दो।
हाँ जी, हाँ अरे मैं आपसे सवाल पूछ लूं?
बचा रहे हैं ओबीसी लड़की के बलात्कारी मोइन को, ये बचा रहे हैं, ये मोइन खान को बचा रहे हैं, ओबीसी बच्ची
अरे कुछ नहीं, बच्चा भारतीय जनता पार्टी, अरे मैं खुले कह रहा हूं, इनके ये लोग बलात्कारी पार्टी हमको बताएगी जो बीएचयू की घटना के लोगों के
लेकिन विषय
की आबरू
ऊपर में बोल नहीं सकती
विषयांतर
लूटने वाला।
है। बीएचयू घटना कौन लोग थे?
नहीं, देखिए आप, ओके ओके,
बीएचयू में जो घटना हुई थी कौन
उन पर कार्रवाई हुई,
विषयांतर हो रहा है।
लोग थे?
उन पर
ओके ओके, केरल
कौन लोग थे?
कार्रवाई हुई, कार्रवाई
कौन लोग
केरल पर मैं
हुई,
थे?
चलता हूं, मैं केरल पे
बताइए
कार्रवाई हुई।
चलता हूं, लेकिन ये रेड ऑरेंज अलर्ट पे पूरा मामला था।
बताइए। उन्नाव की जो घटना हुई थी ना, एक मिनट में, उन्नाव की घटना हुई थी, कौन लोग थे बताइए आप, बताइए।
Audio down, audio down, audio down, audio down, sir sir sir, नहीं नहीं, अब अब आपको मैंने दिया एक।
अरे नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड, एक बात, नहीं नहीं नहीं, अजय मिश्रा टेनी किसके मंत्री थे मैं पूछना चाहता हूं।
ओके, अजय मिश्रा, अजय मिश्रा
समाजवादी पार्टी से
ओबीसी
टेनी के ऊपर आरोप
अजय मिश्रा
बच्ची के
नहीं था,
टेनी
बलात्कारी को
उनके
को टिकट दी,
जस्टिफाई।
बेटे पे आरोप था, वो गिरफ्तार हुआ था।
दोबारा से चुनाव लड़ाया, दोबारा से अजय मिश्रा टेनी को, टेनी को चुनाव लड़ाया।
लेकिन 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 Vivek Vivek Srivastava on screen, no one else, क्योंकि विवेक श्रीवास्तव, देखिए ओडिशा में भी साइक्लोन आया था और तब बीजेपी की वहां सरकार नहीं थी, नवीन पटनायक साहब की सरकार थी और उस सरकार ने बेहतरीन काम किया था और बेहतरीन काम करके वहां पर एक व्यक्ति की सिर्फ जान गई थी।
यह है BJP.
लेकिन एक सरकार केरल में भी आपकी है जहां 250 से ज्यादा, अभी तक 300 लोगों के मरने, 290, 300 लोगों के मरने की खबर आ रही है और सरकार आपकी कह रही है ऑरेंज अलर्ट था, रेड अलर्ट था, सेंटर आपको बार बार अलर्ट भेजता रहा और आपने नजरअंदाज कर दिया वो अलर्ट।
300।